दोस्तो 2023 की तुल्ला में 2024 में जो सबसे ज़ादा इंट्रेस्टिंग इनोवेशन हो रहे हैं वह रहें कीबोर्ड के फील्स में अब इन कीबोर्ड के फील्ल है जो आज अमारे पास कीबोर्ड आया है ना दोस्तो आप लोगोंने तो भरकी कमेंड की आई था मैं खुद भी जे जब्रावनिक्स यह कंपनी थी जो की 18100 कॉमपैट कीबोर्ड बना देती 1800 कॉमपैट कौन से कीबोर्ड है फुल साइस कीबोर्ड का मज़ा चोटे साइस के कीबोर्ड में आ जाता है वही है इंटीन एकन नया खिलाडी इवो फॉक्स ने एक नया मॉडल डाल दिया है न आगे हम फर्दर डूप जाए नीचे जो भरोसे वाला बटन है नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसे दबाओ नोटिफिकेशन को ओल पे करो कि कि यही वो ताकत है दोस्तों जो हमें आपके प्रती इमांदार बनाए रखता है नीचे सब्सक्राइब वाला बटन है दोस्तों और साथी मैं यह भी कहूंगा कि इस तरीके के अनबाइस वीडियो बनाने के लिए आपका साथ हमें और भी तरीके से चाहिए इस कम्यूटी को ग्रो करने के लिए अगर आपके पास कोई ऐसा प्रोड़क्ट है जो कि इस यूट्यूब चैनल के अंदर फीचर नहीं हुआ है और उससे कम्यूटी को फायदा हो सकता है तो आप वो प्रोड़क्ट हमें भेजिए आपके लिए एक छोटा सा लेकिन प्या वाउचर डॉमिनोस का और अगली बार जीतने की बारी आपकी है दोस्तों आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट है अगर आपके पास बड़ी आसा एक सेटप बनाए हो एक डिक्स्टॉप का हो लैप्टाप को हो मुझे फरक नहीं पड़ता क्रियेटीव होना चाहिए अच्छा को भी मिल जाएगा एक फ्री डॉमिनोस पीजा का वाउचर अच्छा दोस्तों बहुत सारे मेरे भाई लोग जो है इस तरह के वीडियो में पूछते हैं पैकेजिंग पैकेजिंग का गया तो भाई यह सारी चीज़े जो है आपको देखने को मिल जाए और डेडिकेटेट ह लोगों के आँखों में पढ़ने वाला है वह 1800 कॉंपैक उसके साथ डाहल नॉप का कॉंबिनेशन डेडली कॉंबिनेशन है दोस्तों अच्छा है पहली यह बात क्लियर हो जानी चाहिए लेकिन बिल्ट कॉलिटी की बात करनी भी ज़रूरी है यहां पे बिल्ट कॉलिटी दो साइजेज आपको देखने को मिलेगा और बहुत बढ़िया हिंजे के साथ आता है और अगर बात करें इसके केवल यहां पे आपको देखने मिलता है 1.5 मिटर लेंग के साथ इसका मतलब अगर आप कैबिनेट नीचे रखते हो ऊपर रखते हो और कीबोड को नीट एंड के रेंज में जितने भी कीवोड आते हैं जो एबिस प्लास्टिक यूज किया जाता है वही यहां पे भी आपको देखने उब लेगा नाथिंग बोर दिन डैट लेकिन यहां पे जो स्वीच सिस्टम यूज किया गया है वह ओटेमो ब्लू यूज किया गया है अब मुझे यह जानना है की ब्लू के साथ रेड कप तक अवीलेबल होगा क्योंकि जाधा जो में draw Glad помог इस्टम के ऊपर विघने वाला है क्योंकि जो ब्लू क्लों करने वाले वैप करने काम करने वालों के लिए सभी रहेगाowing करने के लिए सही रहेगा लेकिन गेमिंग के लिए आपको रेड़ वाले स्वीच बहुत ज़रुरी है लेकिन जो स्वीच इसमें लगा है लगा है आपको आसानी से यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि लिए बहुत आसता है जब हलुत बगाओंपा है आपका जो जब फिए और कपका बउख्यूंग के इसमें हाँ one प्राइज के अंदर यही वाले स्वीच सिस्टम आपको देखने को मिलता भी है लेकिन जो चीज मुझे थोड़ा ताज्जुब करती है वो है स्वैपिंग फीचर यहां पर आज के डेट में 2000 के रेंज में कॉस्वीबाइट स्वैपेबल फीचर वाले स्वीच सिस्टम निका को ध्यान में नहीं रखी एक डाउन साइड जरूर मैं कहूंगा कि इस कीबोड में सारी चीजे अच्छी होने के बावजुद मुझे इसके अंदर वाले फीचर दीखने थे अगर आपको मॉडिंग वगरा नहीं करना है आपको सिर्फ गेमिंग पे ध्यान देना है आपको स स्विच सिस्टेम के बाद अब किसकी बारी है अब बात करेंगे ऐसे उन फीचर की जो किसी कीबोड को ऑटनरी कीबोड को दोस्तों गेमिंग कीबोड बना देती है और एक्जामपल मल्टिवीडिया होटकी का सपोर्ट विंडोज लॉग बटन एंटी गोस्टिंग एंकी पूडवर का सपोर्ट और साथ ही आपको पूरा की बोड लॉट करने की सव्यियर जो फीचर से आपको यहां पर देखने को मिल रहे हैं और साथ ही कुछ एक्सराफ भी देखने को मिल रहे हैं जहां इस डाइल नॉब से आप जो है वाल्यूम तो करी सकतियों प्लस माइनस म में की बॉर्ड का जो ओवरॉल ब्राइटनेस है उसे भी टॉगल कर सकते हो क्या करना है सिंपली यह जो नौब है इसे टैप करके होल्ड करना है तीन लाइट यह वाले जलेंगे जैसे ही ब्लिंग करते इसका मतलब कीबोर्ड अब रेडी है ब्राइटनेस मोड को टॉगल करने के लिए अब जब भी आप रेगुलेट करोगे तो ब्राइटनेस जो है ठॉगल होगी अच्छा दोस्तों लाइट के ब्राइट आप function, up arrow और down arrow से भी ब्राइटनेस कमजादा कर सकते हो function प्लस side arrow से आप animation के speed को कम जादा कर सकते हो रह गई बात animation की तो 13 animations आपको इस keyboard की ओपर देखने को मिल जाता है RGB नहीं है दोस्तों, RGB की जगा rainbow backlight system आपको यह पर देखने को मिलता है और इसे toggle करने के लिए function plus slash button को आपको धमाना पड़ेगा तो चलो दोस्तों अब बात करते हैं क्या ये जो keyboard है under 2000 के हिसाब से सही keyboard रहेगा क्योंकि आपके hard and money का सवाल है और overall आपको keyboard एक ही लेना है options आपके पास भले कितने भी हो देखो अगर options की ही बात करें तो यहाँ पे आपके पास दो options है एक Zebronics Nitro Pro आता है जो कि already बहुत अच्छा keyboard है sound damping बगर के साथ आता है hot stability के साथ आता है लेकिन 500 रुपे महेंगा भी है 500 रुपे का और extra expenses ले सकते हो तो Zebronics Nitro Pro से better keyboard ये नहीं है unfortunately लेकिन अगर आप 2000 के अंदर एक compact लेकिन full size keyboard का मजा लेने वाला कोई keyboard ढूल रहे हो तो इससे better keyboard भी देन नहीं है तो यहाँ पर आपको 1800 compact के साथ आपको एक proper volume knob brightness toggle करने के लिए knob देखने को मिल रहा है build quality बहुत अच्छी है lighting बहुत अच्छी है और साथी इसका overall typing experience बहुत अच्छा है switch system भी बहुत अच्छा है तो overall बाकी सारी चीजों में अच्छा है company से मेरी एक ही request है इसका एक red वाले switch के साथ जरूर model उतारना चाहिए और साथी swappability feature या लादो क्योंकि यह बहुत जरूरी है आज कल 1780 के keyboard में आपको swappability gossip bed निकालके दे रही है फिलहाल अगर आपको modding नहीं करनी है gaming पे focused हो या academics में focused हो तो आपके लिए यह keyboard बहुत अच्छा होने वाला है मेरी तरफ से बिलकुल recommended है अगर आपको समझ में आ गया है आज के अपिसोड से की katana x कैसा keyboard है और katana x आपके लिए है या नहीं तो नीचे हर तरह का buying link चाहिए वह official website का हो चाहिए वह Amazon का हो आपको देखनी को मिल जाएगा जाओ जाके खरीदो जहां से सबसे सस्ता मिले वह लगाएंगे क्योंकि मुझे देखना है अगली बार आपको एक प्री डॉमिनोज पीजा वाउचर जीते हुए